Welcome back guys, आज हम क्लास 12th biology के चैप्टर 11 का पार्ट फिफ्थ पढ़ेंगे। अब हमें cloning vectors के बारे में पढ़ना है। तो cloning vectors ऐसे वेक्टर्स होते हैं जो फॉरेन डीएनए को ट्रांसफर करते हैं कहाँ, होस्ट सेल के अंदर। और उसके बाद क्या होता है, होस्ट सेल के अंदर ये जो वेक्टर्स हैं ये फॉरेन डीएनए की कई सारी कॉपी बनाने में हेल्प करते हैं, मतलब उसकी क्लोनिंग करते हैं। तो ऐसे वेक्टर्स को बोलते हैं cloning vectors. ठीक है, you know that plasmids and bacteriophages have the ability to replicate within bacterial cells independent of the control of chromosomal DNA. अब देखो, ये आपको पता है जो प्लाज्मिड और बैक्टीरियोफेज होते हैं उनकी एक एबिलिटी होती है कि वो रिप्लिकेट या फिर डिवाइड करते हैं बैक्टीरियल सेल के अंदर independent of the control of chromosomal DNA. मतलब बैक्टीरियल सेल के अंदर जब प्लाज्मिड और बैक्टीरियोफेज डिवाइड करते हैं तो उसको क्रोमोसोमल डीएनए कंट्रोल नहीं कर सकता या नहीं करता है, क्योंकि ये क्या है, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए। तो एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए इस वजह से क्या होगा, ये जब डिवाइड करेंगे तो इनके डिवीजन को कोई भी क्रोमोसोमल डीएनए कंट्रोल नहीं कर सकता। Bacteriophages because of their high number per cell. अब देखो जो बैक्टीरियोफेज होता है ना, जब वो बैक्टीरिया के अंदर जाता है वहां कई सारी कॉपी बनाता है अपनी, ठीक है, have very high copy number of their genome within the bacterial cell. इसको समझते हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं बैक्टीरियोफेज होता क्या है। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से होता है बैक्टीरियोफेज, इसमें इसका डीएनए होता है। बैक्टीरियोफेज क्या होता है, एक ऐसा वायरस होता है जो बैक्टीरिया पे अटैक करता है। तो यह है बैक्टीरिया, ठीक है। अब ये कैसे अटैक करता है, ये बैक्टीरियोफेज क्या करता है, बैक्टीरिया पे लैंड करता है। उसके बाद ये बैक्टीरियोफेज अपने डीएनए को बैक्टीरिया में छोड़ देता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, ये जो बैक्टीरियोफेज का डीएनए है इसकी कई सारी कॉपी बनने लगती है यहाँ बैक्टीरियल सेल के अंदर, ठीक है। तो फिर इन डीएनए के चारों तरफ क्या बनता है, प्रोटीन कोट, इस तरीके से, ठीक है। और जैसे ही यहाँ पे प्रोटीन कोट बनता है तो यहाँ पे बैक्टीरियल सेल के अंदर क्या होता है, कई सारे बैक्टीरियोफेज बन जाते हैं। तो यहाँ पे देखो 1 2 3 4, यहाँ पे 4 बैक्टीरियोफेज बन गए। तो हुआ क्या, पहले बैक्टीरियोफेज ने क्या किया, लैंड किया किसके ऊपर, बैक्टीरिया के ऊपर। फिर बैक्टीरियोफेज ने क्या किया, अपने डीएनए को ट्रांसफर कर दिया किसके अंदर, बैक्टीरिया के अंदर। उसके बाद बैक्टीरिया के अंदर क्या हुआ, ये जो बैक्टीरियोफेज का डीएनए है इसकी कई सारी कॉपी बनी। फिर ये जो डीएनए बने इनके चारों तरफ प्रोटीन कोट बना, और प्रोटीन कोट बनते ही यहाँ पे क्या बन गए, कई सारे बैक्टीरियोफेज। तो यहाँ पे हमें क्या बताया गया, यहाँ पे हमें ये बताया गया कि जो बैक्टीरियोफेज होते हैं वो बैक्टीरियल सेल के अंदर अपनी कई सारी कॉपी बना लेते हैं। Some plasmids may have only 1 और 2 copies per cell, whereas other may have 15 to 100 copies per cell. अब बात करते हैं किसकी, प्लाज्मिड की, ठीक है, प्लाज्मिड की बात करते हैं। तो देखो कुछ प्लाज्मिड क्या होते हैं, किसी बैक्टीरियल सेल के अंदर सिर्फ एक ही बार डिवाइड करते हैं। जैसे कि ये प्लाज्मिड है, ये मैंने बैक्टीरियल सेल के अंदर डाल दिया। अब ये जो प्लाज्मिड है इसकी एबिलिटी है कि सिर्फ एक ही बार डिवाइड करता है, तो एक बार डिवाइड होगा तो क्या होगा, इसके जैसा एक और प्लाज्मिड यहाँ पे बन जाएगा। ठीक है, कुछ ऐसे होते हैं जो कि अपनी दो कॉपी बना देते हैं, तो जैसे इसने दो कॉपी यहाँ पे बना दी। और कुछ प्लाज्मिड ऐसे होते हैं जो बैक्टीरियल सेल के अंदर 15 से लेके 100 बार तक डिवाइड करते हैं, मतलब 15 से लेके 100 बार तक अपनी कॉपी बना सकते हैं। Their number can go even higher. और कुछ प्लाज्मिड ऐसे भी होते हैं जो बैक्टीरियल सेल के अंदर जाके अपनी कई सारी कॉपी बना देते हैं, मतलब 100 से भी ज़्यादा कॉपीज बना देते हैं। If we are able to link an alien piece of DNA with bacteriophage और plasmid DNA, we can multiply its number equal to the copy number of the plasmid और बैक्टीरियोफेज। देखो सिंपल चीज लिखी है यहाँ पे, यहाँ पे उसने क्या लिखा है, आपके पास क्या है, एक एलियन पीस ऑफ डीएनए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसकी कई सारी कॉपी चाहिए, ठीक है, इस एलियन पीस ऑफ डीएनए की आपको कई सारी कॉपी चाहिए। तो आप क्या करोगे, इसको प्लाज्मिड या बैक्टीरियोफेज के साथ जोड़ दोगे। तो मैंने यहाँ पे जोड़ दिया इसको प्लाज्मिड के साथ, ठीक है। और फिर मैंने क्या किया, एक बैक्टीरियल सेल लिया और उस बैक्टीरियल सेल के अंदर इस प्लाज्मिड को डाल दिया, तो यहाँ आ गया। अब उसने क्या बोला, जितनी बार ये प्लाज्मिड डिवाइड करेगा उतनी बार ये हमारा फॉरेन डीएनए भी डिवाइड करेगा, सीधी बात है ना। तो जैसे प्लाज्मिड यहाँ पे दो बार डिवाइड कर गया, ठीक है, तो हमारा फॉरेन डीएनए भी कितने हो गए, दो हो गए। तो यहाँ पे लिखा क्या है, जितनी बार प्लाज्मिड या बैक्टीरियोफेज डिवाइड करेगा उतनी बार हमारा जो एलियन पीस ऑफ डीएनए वो भी डिवाइड करेगा और उसकी भी उतनी कॉपी बनेगी। Vectors used at present are engineered in such a way that they help easy linking of foreign DNA and selection of recombinants from non-recombinants. अब देखो आज के टाइम पे जो वेक्टर्स यूज होते हैं उनको ना इंजीनियर्ड किया जाता है, मतलब उनको लैब में बनाया जाता है। अब किस तरीके से बनाया जाता है, ताकि उन पे आसानी से हम किसी भी फॉरेन डीएनए को जोड़ सके। फिर से बोल रहा हूँ, आज के टाइम पे जो वेक्टर्स यूज होते हैं उन वेक्टर्स को क्या किया जाता है, इंजीनियर्ड किया जाता है, मतलब लैब में बनाया जाता है इस तरीके से ताकि उस पर हम फॉरेन डीएनए को आसानी से जोड़ सकें। और दूसरा क्या है, इन वेक्टर्स की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, रिकॉम्बिनेंट्स को नॉन रिकॉम्बिनेंट से अलग कर सकते हैं या फिर रिकॉम्बिनेंट को नॉन रिकॉम्बिनेंट से सेलेक्ट कर सकते हैं। देखो ये जो लाइन है ना, ये लास्ट की जो लाइन है, selection of recombinants from non recombinants, इसको अब हमें यहाँ पे समझना है। तो आपका मुझे पूरा अटेंशन चाहिए यहाँ पे, क्योंकि ये चीज़ जो मैं बता रहा हूँ ये आगे काम आएगी, ठीक है, काफ़ी काम आएगी, तो इसको ध्यान से समझिए। देखो सबसे पहले तो हमने यहाँ पे क्या लिए, प्लाज्मिड्स, ठीक है, कई सारे प्लाज्मिड्स यहाँ पे हमने ले लिए, ठीक है। और हमने यहाँ पे क्या ले लिए, अपने जीन ऑफ इंटरेस्ट या फिर फॉरेन डीएनए, ठीक है, ये क्या है, फॉरेन डीएनए।
अब मुझे ये करना है, इन फॉरेन डीएनए को इस प्लाज्मिड से जोड़ना है। तो मैंने यहाँ पे एक टेस्ट ट्यूब ली, उस टेस्ट ट्यूब के अंदर मैंने प्लाज्मिड डाल दिए अपने सारे और फॉरेन डीएनए डाल दिए, और साथ में मैं क्या डालूंगा, इको आर वन, जो कि एक रिस्ट्रिक्शन एंजाइम है, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे क्या डालूंगा, एक डीएनए लाइगेज, ठीक है। अब देखो क्या होगा, यहाँ पे इको आर वन जो है वो प्लाज्मिड पे कट लगाएगा और जो डीएनए लाइगेज है वो क्या करेगा, इस फॉरेन डीएनए को प्लाज्मिड के साथ जोड़ देगा, ठीक है। समझ गए इतना? अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे क्या हुआ कि कुछ प्लाज्मिड ने तो क्या किया, फॉरेन डीएनए को यहाँ पे ले लिया, ठीक है। कुछ प्लाज्मिड ने क्या किया, इस फॉरेन डीएनए को यहाँ पे ले लिया है, नीले कलर से मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है। और कुछ प्लाज्मिड ने ना इस फॉरेन डीएनए को नहीं लिया, वो ऐसे के ऐसे ही हैं जैसे पहले थे। समझ गए क्या हुआ यहाँ पे कि कुछ प्लाज्मिड ने तो फॉरेन डीएनए को ले लिया और कुछ प्लाज्मिड ने फॉरेन डीएनए को नहीं लिया। तो ऐसे प्लाज्मिड जिन्होंने फॉरेन डीएनए को ले लिया उन्हें क्या बोलेंगे, उन्हें आप बोलोगे क्या, रिकॉम्बिनेंट डीएनए, या फिर आप इन्हें बोलोगे रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड्स, ठीक है। समझ गए इतना? और कुछ प्लाज्मिड ने फॉरेन डीएनए को नहीं लिया तो उनको क्या बोलेंगे, उनको बोलेंगे नॉन रिकॉम्बिनेंट डीएनए या फिर नॉन रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड्स, ठीक है। इतना समझ गए? यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप चलेंगे क्योंकि ये चीज़ जो है ना, ये जो हम समझेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई। अब देखो यहाँ पे आप एक चीज़ समझ लीजिए कि ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब क्या होता है। ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब होता है जब भी कोई बैक्टीरिया बाहर से प्लाज्मिड को अपने अंदर ले लेता है तो इस प्रोसेस को बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन, और ऐसे बैक्टीरिया को बोला जाता है ट्रांसफॉर्मेंट्स, ठीक है। तो ट्रांसफॉर्मेंट्स ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो बाहर से प्लाज्मिड को अपने अंदर ले लेते हैं, ठीक है। ये समझ गए ना? चलो अब आगे बढ़ेंगे। तो देखो अब हमारे जितने भी रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड और नॉन रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड यहाँ पे बने हैं उनको हमने क्या करना है, एक टेस्ट ट्यूब के अंदर डाल देना है, ठीक है। इनको हमने क्या किया, टेस्ट ट्यूब के अंदर डाल दिया। किनको, रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड और नॉन रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड दोनों को हमने इस टेस्ट ट्यूब के अंदर डाल दिया। उसके बाद हमने क्या किया, यहाँ पे हमने कुछ बैक्टीरिया लिए, ठीक है। उन बैक्टीरिया को भी हमने क्या किया, इस टेस्ट ट्यूब के अंदर डाल दिया। तो टेस्ट ट्यूब के अंदर क्या है, recombinant plasmid, non recombinant plasmid और ये बैक्टीरिया, ठीक है, ये टेस्ट ट्यूब के अंदर है। अब इसके बाद यहाँ पे तीन केसेस आएंगे, ठीक है, तीन केसेस आएंगे, एक, दो और तीन। इस पे ध्यान देना है देखो आपको।
तो देखो पहला केस क्या हुआ, पहला केस ये हुआ कि कुछ बैक्टीरिया ने रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड को भी नहीं लिया और नॉन रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड को भी नहीं लिया। ठीक है, ये हो गया वो बैक्टीरिया। तो इस बैक्टीरिया के अंदर इसका अपना खुद का वो क्रोमोसोमल डीएनए है, पर इसके अंदर प्लाज्मिड नहीं है क्योंकि इसने प्लाज्मिड को नहीं लिया। ठीक है, ये पहला केस है। तो इस बैक्टीरिया को बोला जाता है नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स। इनको क्या बोलेंगे? नॉन ट्रांसफॉर्मेंट। हमने यहाँ पे देखा ना, ट्रांसफॉर्मेंट्स उन बैक्टीरिया को बोलते हैं जो बाहर से प्लाज्मिड को लेते हैं, पर इसने जब प्लाज्मिड को लिया ही नहीं तो ये क्या हो गया? नॉन ट्रांसफॉर्मेंट। ठीक है, समझ गए। तो देखो दूसरा केस क्या है, कुछ बैक्टीरिया ने क्या किया, इस नॉन रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड को ले लिया। ठीक है, क्या किया, कुछ बैक्टीरिया ने नॉन रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड को ले लिया। ठीक है, तो ये है वो बैक्टीरिया, इसमें इसका अपना खुद का जो डीएनए है वो हो गया और साथ में ये नॉन रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड आ गया। तो अब इस बैक्टीरिया को क्या बोलेंगे, इस बैक्टीरिया को बोलेंगे ट्रांसफॉर्मेंट्स। ठीक है, ट्रांसफॉर्मेंट्स क्यों बोलेंगे, क्योंकि इसने बाहर से क्या क्या किया, प्लाज्मिड को ले लिया, तो ये से बोलेंगे ट्रांसफॉर्मेंट्स। और साथ में इस बैक्टीरिया को क्या बोलेंगे, नॉन रिकॉम्बिनेंट्स। ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। इसको नॉन रिकॉम्बिनेंट्स क्यों बोला, क्योंकि इसने क्या किया, नॉन रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड को अपने अंदर लिया। ठीक है, तो इसको बोलेंगे ट्रांसफॉर्मेंट्स और साथ में इसे क्या बोलेंगे, नॉन रिकॉम्बिनेंट। और तीसरा और लास्ट केस क्या है कि कुछ बैक्टीरिया ने क्या किया, रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड को अपने अंदर ले लिया। ठीक है, तो ये हो गया वो तीसरा केस, इसमें इसका अपना खुद का एक क्रोमोसोमल डीएनए हो गया। ठीक है, उसके अलावा यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे आपका हो गया रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड जो कि इस बैक्टीरिया ने लिया। तो अब इस बैक्टीरिया को क्या बोलेंगे, इस बैक्टीरिया को पहले तो क्या बोलेंगे, ट्रांसफॉर्मेंट्स। ठीक है, ट्रांसफॉर्मेंट्स तो बोलेंगे ही क्योंकि इसने बाहर से क्या लिया, प्लाज्मिड को लिया है, तो ट्रांसफॉर्मेंट्स तो ये हो गया। उसके अलावा इसको क्या बोलेंगे, रिकॉम्बिनेंट्स। रिकॉम्बिनेंट्स क्यों बोलेंगे, क्योंकि इसने रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड को अपने अंदर लिया है। ठीक है, तो देखो भाई ये चीजें ना आपको ध्यान रखनी है कि नॉन ट्रांसफॉर्मेंट कौन है, ट्रांसफॉर्मेंट कौन है, और ट्रांसफॉर्मेंट में भी कौन नॉन रिकॉम्बिनेंट है और कौन रिकॉम्बिनेंट है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो देखो एक बार मैं फिर से इस पूरी सिचुएशन को आपको बता देता हूँ, जल्दी जल्दी बताऊंगा। देखो सबसे पहले हमने क्या लिए, कई सारे प्लाज्मिड लिए और फिर कई सारे फॉरेन डीएनए लिए। अब हमें क्या करना है, इन फॉरेन डीएनए को प्लाज्मिड के साथ जोड़ना है। तो हमने एक टेस्ट ट्यूब ली, उस टेस्ट ट्यूब के अंदर हमने प्लाज्मिड्स डाल दिए, फॉरेन डीएनए डाल दिए, साथ में इको आर वन डाल दिया और डीएनए लाइगेज डाल दिया। ठीक है, फिर क्या हुआ, यहाँ पे कटिंग हुई, फिर क्या होगा, फॉरेन डीएनए प्लाज्मिड से जुड़ जाएगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, सारे प्लाज्मिड ने फॉरेन डीएनए को नहीं लिया, जिन प्लाज्मिड ने फॉरेन डीएनए को लिया उन्हें बोलेंगे रिकॉम्बिनेंट डीएनए या फिर रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड, ठीक है। और जिन प्लाज्मिड ने फॉरेन डीएनए को नहीं लिया उन्हें बोलेंगे नॉन रिकॉम्बिनेंट डीएनए या फिर नॉन रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड। फिर हमने पढ़ा ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है। ट्रांसफॉर्मेशन एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसकी वजह से कोई भी बैक्टीरिया क्या करता है, बाहर से प्लाज्मिड को अपने अंदर ले लेता है, तो उस प्रोसेस को बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन। और उस बैक्टीरिया को बोला जाता है ट्रांसफॉर्मेंट्स, ठीक है। ट्रांसफॉर्मेंट्स कौन से बैक्टीरिया होंगे, जो बाहर से प्लाज्मिड को ले लेंगे, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे दो टाइप के प्लाज्मिड हो गए, रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड और नॉन रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड। फिर हमने इन दोनों टाइप के प्लाज्मिड को एक टेस्ट ट्यूब के अंदर डाला और फिर हमने क्या किया, दूसरी तरफ से कई सारे बैक्टीरिया को इस टेस्ट ट्यूब के अंदर डाल दिया। तो देखो इसके बाद तीन केसेस आए। पहले केस में क्या हुआ कि बैक्टीरिया ने कोई भी प्लाज्मिड को नहीं लिया, ठीक है, बैक्टीरिया ने कोई भी प्लाज्मिड को नहीं लिया, तो ऐसे बैक्टीरिया को बोलेंगे नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स, क्योंकि उन्होंने कोई भी प्लाज्मिड नहीं लिया है, पहला। दूसरा केस क्या है कि बैक्टीरिया ने क्या किया, नॉन रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड को लिया, ठीक है ना, नॉन रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड को लिया, मतलब प्लेन प्लाज्मिड को लिया, तो ऐसे बैक्टीरिया को बोलेंगे ट्रांसफॉर्मेंट। ट्रांसफॉर्मेंट तो बोलेंगे ही क्योंकि इसने क्या किया, प्लाज्मिड तो लिया, और इसको नॉन रिकॉम्बिनेंट क्यों बोलेंगे, क्योंकि इसने नॉन रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड को लिया, ठीक है। और तीसरा केस क्या है कि बैक्टीरिया ने क्या किया, प्लाज्मिड लिया, पर कौन सा वाला, रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड। तो इस बैक्टीरिया को क्या बोलेंगे, इस बैक्टीरिया को बोलेंगे ट्रांसफॉर्मेंट, और साथ में क्या बोलेंगे, रिकॉम्बिनेंट, क्योंकि इसने रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड को लिया। तो देखो ये कुछ वर्ड हैं, ठीक है, ये ध्यान होना चाहिए कि ट्रांसफॉर्मेंट कौन है, नॉन ट्रांसफॉर्मेंट कौन है, या रिकॉम्बिनेंट कौन है, या नॉन रिकॉम्बिनेंट कौन है। तो देखो यहाँ पे लिखा था कि वेक्टर्स की मदद से हम क्या करते हैं, रिकॉम्बिनेंट्स को नॉन रिकॉम्बिनेंट से अलग कर लेते हैं, या फिर रिकॉम्बिनेंट को सेलेक्ट कर लेते हैं नॉन रिकॉम्बिनेंट से। इसको थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं। ये एक टेस्ट ट्यूब है, इस टेस्ट ट्यूब के अंदर अगर रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया भी है और आपका नॉन रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया भी है, तो अब यहाँ पे वेक्टर की मदद से, ठीक है, वेक्टर की मदद से हम पता लगा लेते हैं कि रिकॉम्बिनेंट कौन है और नॉन रिकॉम्बिनेंट कौन है। अब ये कैसे होता है इसको हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है, बाय बाय।